ज्यादा तर लोगों को साउथ इंडियन रेसिपी इसलिए भी पसंद आती है कि वो बहुत हल्की होती है लाइट वेट होती है और खाने के बाद कुछ भी भारी पंसा नहीं लगता है तो ऐसी साउथ इंडियन रेसिपी में एक रेसिपी है कर्ड राइस जो कि बहुत आइए आज वही हम कर्ड राइस लेके आए हैं पर मेरे पास लेफ्टोवर राइस नहीं थी मैंने फ्रेश राइस बना के इसे बनाया तो आइए देखते हैं उस रस्पी कैसे बनाना है पर चैनल पर नए है तो आप से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्स्राइब कर ले एक छोटे चोटे दाने का आता है साउस में चावल उससे बनाया जाता है ना मुझे नहीं याद अभी और उसे मैंने तीन से चार गुना पानी के साथ इस तरह से बना इसको कर लिया था यह बिलकुल पानी हमें इसका च्छान के निकाल देना है इसलिए मैंने काफी सारे प अधिया प्रेश घर की जमी हुई दही है काडी-गाडी सी रूम टेमटरेचर पे रखी हुई तो इसे चावल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं यहां पे दही बहुत जादा खटी नहीं होनी चाहिए ताजी और घर की अच्छी दही होनी चाहिए इसे यहां पे द कावल जो है अगर एक कप है तो दही को डेड़ कप रखें उस हिसाब से इसी रेशियो से आप इसमें यह मिला लें दही को और थोड़ा कर गाढ़ा लगे तो आप इसमें दूर डाल लें और इसमें थोड़ी सी महीन कटी हुई हरी मिर्शी और महीन ही कटे हुए अध्रक मै यहां पर एक बहतरीन सा तड़का त्यार करना तो यह मैंने घी लिया है यह तीन बड़े चमज मैंने घी ले लिया उसमें अभी लाल मिर्ची सुखी हुई डाल दी इसको हलका सा भूनेंगे हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा थोड़ा डाल इसे भी धीमी आज पर रोस्ट क करना है दीमी आज पर ही दीमी आज पर भूनेगा तो इसका एक अलग सा रहेगा इसमें टेस्ट अच्छा आएगा और यह राई है महीन वाली जो बनार सी राई होती है वो मैंने यहां पर एड़ किया इसमें और अभी डालते हैं इसमें करी पत्ता तो यह ताजे करी के पत हैं वैसे यह बिल्कुल बहुत अच्छा प्रोपोजिशन है बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इतना हम मैंने इसमें डाला है यह तैयार है और अभी इसको हमें थोड़ा सा ठंडा करना है बिल्कुल गरम कर एड़ नहीं करना उसमें गैस मैंने ओफ कर दिया है और इसको च बहुत ही अच्छा लगता है पेट को इतना हलका घंडा रखता है जब भी कुछ हभारी सा खाने का ना मन करें कुछ लाइट भीट दो आप इसे मैं सकते हैं एसमें बतने हंब गे स ऐसाब में नाल दे नह दोड़ा साहर री धनीय की पती और इसे मिक्स कर लें बहुत अच् कि किया है अच्छी तरह से इसको चावल और जो सारी चीजें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए इसे हाथ से मिक्स किया जाता है ड़िट इसे वर कर लिए जरू कर लिए कुछ इस तरह से और ऊपर से मैंने वही रोस्टेज जो जलका मैंने बनाया था थोड़ा से रखा और उसे गार्णिश कर लिया मुख्बली, राइ और करीपते, मिर्ची रखा और थोड़ी एक करीपते रखा एक पत्ता रखा त्यार है हमारा फेर ये कर्ड राइस बनाईे खा एंज्वाइब करें और मैंने इसी तरह से कँगंदर क आप जरूर एक बार देखिएगा पसंद आए तो लाइक करना ना भूलेगा तो फिर मिलते हैं आप से नई रेसिपी के साथ देखते रहें क्लोगल देसी रसोई विद्शालिनी पाई